सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CLASS-8 Hindi NCERT Vasant book का CHAPTER-11 जबसिनेमानेबोलनासीखा। तो इसके हम सेकंड पार्ट, फर्स्ट और सेकंड पार्ट कर चुके हैं, तो चलिए आइए थर्ड पार्ट शुरू करते हैं। यह फिल्म 14 मार्च 1931 को मुंबई के मैजेस्टिक सिनेमा में प्रदर्शित हुई। जो ये फिल्म थी वो 14 मार्च 1931 में मुंबई के मैजेस्टिक सिनेमा में दिखाई गई थी। फिल्म 8 सप्ताह तक हाउसफुल चली और भीड़ इतनी उमड़ती थी कि पुलिस के नियंत्रण, पुलिस को भी नियंत्रण करना क्या है मुश्किल हो जाया करता था। समीक्षकों ने इस भड़कीली फैंटेसी फिल्म करार दिया था, मगर दर्शकों के लिए यह फिल्म एक अनोखा अनुभव भी रही थी। यह फिल्म 10,000 फुट लंबी और इसे 4 महीनों की कड़ी मेहनत से तैयार किया गया था। यह फिल्म क्या थी उस टाइम जो थी वो रील चल वैसी उस तरह की रील चल, चला करती थी। तो ये फिल्म क्या थी 10 फुट तो लंबी थी और इसे 4 महीनों की बहुत कड़ी मेहनत के बाद शूट किया गया था, यानी कि 4 महीनों में पूरी हुई थी। सवाक फिल्मों के लिए पौराणिक कथाओं, पारसी रंगमंच के नाटकों, अरबी प्रेम कथाओं को विषय के रूप में चुना गया। जो बोलने वाली पिक्चरें थी उनमें पौराणिक जो पुरानी कथाएं हैं, पारसी रंगमंच के जो नाटक हैं और अरबी प्रेम कथाओं को विश-, स्टोरी के रूप में चुना गया था। इनके अलावा कई जो सामाजिक विषय जो होते हैं उनको उन्हें टॉपिक मानकर भी जो है फिल्म बनी थी। ऐसी एक फिल्म जो है खुदा की शान, ऐसी जो एक फिल्म है वो उसका नाम क्या है खुदा की शान। इसमें एक किरदार महात्मा गांधी जैसा था। इसमें इस फिल्म में जो एक किरदार था वो महात्मा गांधी जी जैसा था। इसके कारण सवाक सिनेमा को ब्रिटिश प्रशासकों की तीखी नज़र का सामना करना पड़ा। ये इस बोलने वाली फिल्म के सामने इस सवाक सिनेमा, इसके कारण सवाक सिनेमा जो बोलने वाला जो पिक्चरें चलाया करती थी, यानी कि जो वो उनके लिए भी एक अलग सिनेमा हुआ करता था, तो उन उस सिनेमा को भी, सवाक सिनेमा को भी इस उसकी क्या है ब्रिटिश जो थे उनकी भी तीखी नज़र यानी कि टेढ़ी नज़र का सामना करना पड़ा था। सवाक सिनेमा शायद ही सिनेमा का एक नाम है। सवाक सिनेमा के नए दौर की शुरुआत कराने वाले निर्माता निर्देशक अर्देशीर इतने विनम्र थे कि जब 1956 में आलम आरा के प्रदर्शन के 25 वर्ष पूरे होने पर उन्हें सम्मानित किया गया। सवाक सिनेमा के जो नए दौर थे यानी कि बोलने वाली जो सिनेमा जब उसका नया दौर चल रहा था तो उनकी शुरुआत करने वाले निर्देशक निर्माता निर्देशक कौन थे? अर्देशीर ईरानी, एस ईरान ईरानी जी। तो वो इतने विनम्र थे, जब उन्हें उन्नीस सौ छप्पन में यानी कि उन्हें सम्मानित किया गया कि उनकी जो पहली जो फ़िल्म है बोलने वाली जो उन्होंने बनाया आलम आरा, उसके पच्चीस साल पूरे हो चुके हैं। तो उन्हें क्या है, भारतीय स्वाक फ़िल्मों का पिता भी कहा गया था, उन्हें ये टाइटल मिला था, उन्हें कहा जाने लगा था भारतीय स्वाक फ़िल्मों का पिता कहा गया। तो उन्होंने उस मौके पर कहा था, मुझे इतना बड़ा खिताब देने की ज़रूरत नहीं, मैंने तो देश के लिए अपने हिस्से की का ज़रूरी योगदान किया है, मुझे इतना बड़ा खिताब देने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब उन्होंने कहा उस मौके पर ये बात कही थी कि मैंने तो बस देश के लिए अपना जो मेरे से हो सका, जो मुझसे बल पड़ा, मैंने वो योगदान किया था, अपने हिस्से का योगदान किया। जब पहली बार सिनेमा ने बोलना सीख लिया, सिनेमा में काम करने के लिए पढ़े लिखे अभिनेता अभिनेत्रियों की ज़रूरत पड़ी। और फिर क्योंकि संवाद भी बोलने थे, सिर्फ अभिनय से काम नहीं चलने वाला था। मूक फ़िल्मों के दौर में तो क्या है, पहलवान जैसे शरीर वाले, स्टंट करने वाले और उछल कूद करने वाले अभिनेताओं से काम चल जाया करता था, क्योंकि उन्हें बोलना नहीं पड़ता था। उन चाहे अगर वे इलिटरेट यानी कि अनपढ़ भी होते थे तो भी उनका काम चल जाया करता था, क्योंकि उन्हें बस हाथ वाथ हिलाने मतलब वैसे ही करना पड़ता था उन्हें। अब उन्हें संवाद भी बोलना था तो गायन की प्रतिभा की भी कद्र होने लगी थी। जो गा गाना गाने वाले जो होते हैं उस प्रतिका प्रतिभा की भी क्या है कद्र होने लगी थी। इसलिए आलम आरा के बाद जो थी आलम स्वाक फ़िल्मों का जो दौर था वो शुरू हो गया था और कई गायक अभिनेता को भी बड़े पद पर नज़र आने लगे थे। हिंदी उर्दू भाषाओं का महत्व भी बढ़ा और सिंधी सिनेमा में देह और तकनीक तकनीक की भाषा की जगह जन प्रचलित बोलचाल की भाषाओं का दाखिला सिनेमा में यानी कि देह तक और तकनीक की भाषा की जगह जो आजकल चल रही होती है भाषा उसकी बजाय जो प्रचलित उनकी उनके देश में उनके आसपास की जो जगह है उनमें जो प्रचलित बोलचाल है उसको भी उनको भी दाखिला मिल गया, यानी कि उनकी भी महत्वता बढ़ने लगी। सिनेमा ज़्यादा देसी यानी कि जो चीज़ें देसी होती है हमारे देश में ही बनी हुई होती है, वो ज़्यादा देसी होने लगा। एक तरह की नई आज़ादी सी थी ये, जिसे आगे चलकर हमारे दैनिक और सार्वजनिक जीवन का प्रतिबिंब फ़िल्मों में बेहतर होकर उभरने लगा था। अभिनेताओं और अभिनेत्रियों की लोकप्रियता का असर उस दौर के दर्शकों पर खूब भी पड़ भी खूब पड़ रहा था। माधुरी नाम की फ़िल्म में नायिका सुलोचना की हेयर स्टाइल उस दौर में औरतों में लोकप्रिय भी रही थी। औरतें अपनी के सज्जा उसी तरह कर रही थी।
अर्देशिर ईरानी की फ़िल्म, फ़िल्मों में भारतीय के अलावा ईरानी कलाकारों ने भी अभिनय किया था। स्वयं आलम आरा भारत के अलावा श्रीलंका, बर्मा और पश्चिमी एशिया में भी पसंद की गई थी। भारतीय सिनेमा के जनक फाल्के के, फाल्के को स्वाक सिनेमा के जनक अर्देशिर ईरानी की उपलब्धि को अपनाना ही था, क्योंकि वहाँ से सिनेमा का एक नया युग शुरू हो गया था। सो गाइज़ ये जो पाठ है वो लिखा है प्रदीप तिवारी जी ने। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching.